तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे तमाम भर्तियों की लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती, इसी के साथ नई प्राथमिक और TGT PGT को लेकर। तो वन बाय वन करके सारी अपडेट को हम कवर करते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। जितने भी अभ्यर्थी इस वीडियो को देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ सबसे पहले मिलती रहें। आगे बढ़ने से पहले अगर आप UPSSSC Rajaswa Lekhpal की तैयारी कर रहे हैं तो ये बिल्कुल सही समय है अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट करने का। उसके लिए मार्केट में आप सभी के लिए आ चुकी हैं चक्षु प्रकाशन की बेस्ट बुक। जैसा कि आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस बुक के अंदर बहुत सारी आपको जो डिटेल है वो दी गई है। पीईटी परीक्षा में आपने देखा ONLINE का कुछ भी पेपर के अंदर नहीं पूछा गया, जो भी पूछा गया सब कुछ बुक से आपको देखने के लिए मिला। इसी वजह से मैं आपको कहूंगा कि अगर आप लेखपाल के अंदर एक सीट लेना चाहते हैं तो बुक के माध्यम से पढ़ें, हंड्रेड परसेंट आपका जो सिलेक्शन है वो होगा। इस बुक के अंदर आपको बहुत सारी जानकारी साथ में डिटेल देखने के लिए मिलेगी। इस बुक की सबसे खास बात यह है कि इसमें डिटेल के साथ साथ आपको मिलते हैं वन लाइनर क्वेश्चन जो कि आपकी परीक्षा के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इसके साथ साथ आप सभी परचेज कर सकते हैं इनकी संपूर्ण गाइड, साथ में इसकी अगर बात करें प्रैक्टिस सेट को भी, जो कि आप सभी को ऑफलाइन किसी भी मार्केट में मिल जाएगा। साथ ही आप सभी ONLINE भी ले सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। पिछली बार भी कुछ ऐसा ही आप सभी को देखने के लिए मिला था कि परीक्षा आप सभी की होने वाली थी 18 अप्रैल को। उससे पहले कभी चुनाव का मामला था तो कभी कोरोना का, दोनों को देखते हुए अंत में फैसला लिया गया कि AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती परीक्षा को स्थगित कर दिया जाए। उसी समय पे मामला एक और था 50% का, जिसको लेकर सुनवाइयाँ लगातार कोर्ट के अंदर चल तो रही थी, लेकिन कोरोना और चुनाव के चलते फिर बाद में कोर्ट भी बंद हो गई तो ये मामला लटक गया। लेकिन जैसे ही दोबारा से परीक्षा की तारीखें घोषित हुई, मामला दोबारा से कोर्ट में गया और जब से सुनवाइयाँ हो रही थी, मैंने आप सभी को बताया भी था कि कहीं ना कहीं 50% का जो मामला है इसको लेकर सरकार पूरे तरीके से बैकफुट पर है। जब हाईकोर्ट की तरफ से आदेश दिया गया तो उस समय पिटिशनर को यहाँ पे अलाउ कर दिया गया था, लेकिन अब ऐसे में सभी 50% वाले छात्रों को आवेदन करने का मौका दे दिया है। अब सभी 50% वाले छात्र अगर आवेदन करते हैं तो परीक्षा 17 अक्टूबर को होगी कि नहीं, बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जिसके जवाब मैं आप सभी को देने वाला हूं। वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करें जितने अभ्यर्थी देख रहे हैं। आज के कई समाचार पत्रों के अंदर अलग-अलग तरीके से लगभग 7-8 जगहों पर आप सभी को जानकारी देखने के लिए मिलेगी। जैसा कि आप सभी यहाँ पे देखें कि 50% से कम अंक वाले छात्रों के लिए यहाँ पे जो आवेदन का मौका है वो दे दिया गया है। ऑर्डर के अंदर जो लाइन लिखी हुई थी कि जो पेटिशनर है और साथ में जो भी इससे संबंधित हैं उनको भी यहाँ पे मौका दिया जा सकता है। इसी वजह से आज के किसी भी समाचार पत्र में ये नहीं लिखा है कि याचियों को लाभ दिया गया है, इसमें ये लिखा है कि 50% वाले अभ्यर्थियों को भी मौका।
मतलब साफ है कि 50% वाले सभी को मौका दे दिया गया है। अगर सिर्फ पेटिशनर की बात की गई होती ऑर्डर के अंदर, तो जैसा कि कल मैंने आप सभी को बताया था, मैं आपको वही बताता, और साथ में जो लिखा हुआ समाचार पत्रों के अंदर उसमें भी आपको बदलाव देखने के लिए मिलता। आसान भाषा में समझें तो 50% वाले सभी छात्रों को मौका दे दिया गया है। यहाँ पे भी आप सभी देख सकते हैं कि 50% से कम अंक वाले अभ्यर्थी को मौका दिया गया है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने अगर बात करें एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती को लेकर 17 अक्टूबर को प्रस्तावित सहायक अध्यापक साथ में प्रधान अध्यापक परीक्षा को लेकर उन अभ्यर्थियों को भी शामिल करने का निर्देश दिया है जिनके स्नातक के अंदर 50% से कम अंक हैं। दर्जनों अभ्यर्थियों ने याचिका दाखिल कर परीक्षा में शामिल होने की अनुमति मांगी थी। न्यायमूर्ति के जे ठाकुर और साथ ही अगर बात करें न्यायमूर्ति सुभाष चंद्र सर की तरफ से सुनवाई करते हुए इस याचिका पर आदेश दिया है। याचियों का पक्ष रख रहे अधिवक्ता अग्निहोत्री कुमार त्रिपाठी का कहना था कि शासकीय जूनियर हाई स्कूल प्रधान अध्यापक सहायक अध्यापक भर्ती के अंदर जारी विज्ञापन में सिर्फ उन्हीं छात्रों को आवेदन करने का मौका दिया गया जिनके 50% से ज़्यादा हैं। हालांकि एनसीटीई की ओर से 2009 में इसको खत्म कर दिया गया था, उसी को लेकर यहाँ पे चुनौती दी गई थी। हाईकोर्ट ने यह माना था कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार साथ में आर्टिकल 14 और 16 का यहाँ पे उल्लंघन मानते हुए इसको रद्द कर दिया गया है। जैसा कि आप सभी यहाँ पे देख पाए कि उल्लंघन करते हुए यहाँ पे इस आदेश को रद्द करते हुए फिलहाल नीचे आप सभी के सामने जानकारी देखने के लिए मिल रही है। उनकी तरफ से बताया गया कि 50% से कम अंक वाले अभ्यर्थियों को भी बीएड कर सकते हैं। ऐसे में अगर बात की जाए एनसीटीई के अधिसूचना के अनुसार उनको भी यहाँ पर अंतरिम आदेश दे दिया गया है कि 50% से कम वाले छात्र भी आवेदन कर सकते हैं। फिलहाल इसको लेकर प्रदेश सरकार से दोबारा जवाब मांगा है, जिसकी सुनवाई 28 अक्टूबर 2021 को आपको देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि इससे पहले भी जवाब मांगा था, जवाब सरकार की तरफ से दिया नहीं गया। सरकार का कहना था कि एक और तारीख दे दी जाए, तो फिलहाल हाईकोर्ट की तरफ से इन सभी को आवेदन करने का मौका दे दिया है। उसी को लेकर यहाँ पे भी आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा। जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि आज के लगभग सभी समाचार पत्रों के अंदर यहाँ पर जानकारी दी गई है कि 50% से कम वाले छात्रों को भी मौका दिया गया है। कहीं पर भी याची को लेकर बात नहीं की गई है। पहले जो अधिवक्ताओं की तरफ से हमें बताया गया था कि सिर्फ याचियों को मौका मिला है, तो मैंने आप सभी को बता दिया, लेकिन जब आदेश आया कल देर शाम को, तो उसमें भी ऐसी जानकारी लिखी हुई थी कि पेटिशनर के साथ साथ जो भी अन्य अभ्यर्थी हैं, अगर वो भी यहाँ पे अर्हता रखते हैं एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती के अंदर शामिल होने की, तो उनको भी मौका दिया जा सकता है। अब फैसला यहाँ पे पीएनबी को लेना है कि वो किस प्रकार इसको लेकर आगे बढ़ेंगे। आज की तारीख में सचिव पीएनबी से मुलाकात भी देखने के लिए मिलेगी और उसके बाद आगे का फैसला आप सभी के सामने होगा। लेकिन कहीं ना कहीं सभी 50% वाले छात्रों को अगर आवेदन करने का मौका दिया जाता है तो एक बात तो तय है कि दोबारा से अगर आवेदन होंगे तो क्या परीक्षा 17 अक्टूबर को हो पाएगी, क्या आगामी 10 दिनों के अंदर सब कुछ हो पाएगा?
क्योंकि आप सभी जानते हैं कि आज से अगर प्रोसेस को शुरू किया जाता है तो कम से कम दो दिन का समय इनको दिया जाएगा आवेदन करने के लिए, चाहे वो ONLINE माध्यम से हो या फिर ऑफलाइन। फिर इनके यहाँ पे एडमिट कार्ड तैयार किए जाएंगे और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसको लेकर आगामी दो से चार दिनों के अंदर फैसला होगा। बहुत सारे छात्र कल से ही मुझसे पूछें कि सत्रह अक्टूबर को परीक्षा होगी कि नहीं। इसको लेकर बस इतना ही मैं आप सभी को कह सकता हूं कि आगामी दो दिनों का इंतजार करें। आज की तारीख में पीएनपी की ओर से उम्मीद है एक नया आदेश जारी किया जाएगा जो कि 50 परसेंट वाले छात्रों को आवेदन करने के बारे में होगा और उसके बाद में फैसला लिया जाएगा कि परीक्षा होगी कि नहीं। दोपहर तक जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से आप सभी को दे दी जाएगी। तो थोड़ा सा पेशेंस रखें और तब तक अपनी तैयारियों को लगातार करते रहें। मामला थोड़ा सा गड़बड़ तो हुआ है पचास परसेंट की वजह से, लेकिन सरकार की और पीएनपी की इसमें गलती भी थी। उन्होंने पहले इस मुद्दे पर सुनवाई की होती तो आज ये दिन न देखने पड़ते। फिलहाल अगर बात की जाए परीक्षा को लेकर फैसला पीएनपी की ओर से लिया जाएगा। जो भी अपडेट होगी दोपहर तक या शाम तक आप सभी को दे दी जाएगी। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर, लगातार कई समाचार पत्रों के अंदर रोज ये जानकारी आप सभी के सामने निकल कर आ जाती है कि उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आने वाली है। उसका रीज़न आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर बड़ी संख्या में पद खाली हैं, आगामी समय चुनावी है, तो आप सभी जानते ही हैं। कल भी मैंने देर रात को एक वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी दी जिसमें यूनेस्को की रिपोर्ट के अनुसार पूरे देश भर के अंदर लगभग ग्यारह लाख से ज़्यादा शिक्षकों के पद खाली हैं, जिसकी जानकारी मैंने कल ही आप सभी को आकर दी थी कि लगभग 1.1 लाख ऐसे स्कूल हैं जहां पे सिर्फ एक ही शिक्षक देखने के लिए मिलते हैं। तो टोटल अगर बात की जाए पूरे देश के अंदर तो यहाँ पे 11 लाख शिक्षकों के पद खाली हैं। एक तरफ हमें विश्वगुरु बनना है तो दूसरी तरफ आप सभी के सामने कुछ ऐसी रिपोर्ट भी देखने के लिए मिल रही है। उसी क्रम में नीचे भी आप सभी के सामने जानकारी देखने के लिए मिली थी कि सबसे पहले नंबर पर आता है उत्तर प्रदेश। वैसे तो किसी नंबर में नहीं देखने के लिए मिलता, लेकिन ऐसे मामलों में लगभग तीन दशमलव तीन लाख पद आप सभी के सामने देखने के लिए मिल जाते हैं, ऐसा कहा गया है। फिलहाल आप सभी यहाँ से देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर यूनेस्को की रिपोर्ट का माना है तो यहाँ पे उनका कहना है कि साढ़े तीन लाख के आसपास उत्तर प्रदेश में शिक्षकों के पद खाली हैं। तो वहीं दूसरी तरफ आज के कई समाचार पत्रों के अंदर आप सभी को ऐसी भी जानकारियां देखने के लिए मिल जाएंगी जहां पर लिखा हुआ है कि इक्यावन हज़ार पदों पर हो सकती है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती। प्रदेश सरकार बेसिक शिक्षा परिषद के स्कूलों के लिए शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया दिसंबर में शुरू कर सकती है। जैसा कि आप सभी को मैंने बताया भी है कि दिसंबर तक आप सभी के सामने विज्ञापन अवश्य जारी कर दिया जाएगा। राजस्व परिषद के चेयरमैन की अध्यक्षता में बनी कमेटी की रिपोर्ट आने के बाद ही रिक्त पदों की अंतिम संख्या जो है तय हो सकेगी। प्रदेश सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पदों की जानकारी तो दी थी, लेकिन सरकार ने ट्वीट करके भी इसके बारे में ऐलान कर दिया था। तो वहीं दूसरी तरफ आप सभी जानते हैं कि पीएबी की बैठक के अंदर लगभग तिहत्तर हज़ार सात सौ ग्यारह पद होने की जानकारी केंद्र सरकार को दी गई है सरकार की ओर से। तो ऐसे में उम्मीदें ज़्यादा हैं कि दिसंबर के अंदर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया जा सकता है।
उससे पहले आप सभी को गुजरना पड़ेगा यूपीटीईटी से। जो लोग क्वालिफाई हैं वो अच्छी बात है, जो क्वालिफाई नहीं है उनके लिए यहाँ पे आप सभी के सामने यूपीटीईटी 2021 का NOTIFICATION आज की तारीख में जारी कर दिया जाएगा। जैसा कि आप सभी यहाँ पे देख पा रहे हैं कि 17 नवंबर को आप सभी के जो प्रवेश पत्र हैं वो जारी होंगे। 25 तारीख को आपकी जो लिस्ट है पहुंचा दी जाएगी और 28 नवंबर को आप सभी को यहाँ परीक्षा देखने के लिए मिलेगी। उसी क्रम में जो आपकी उत्तर माला होगी वो 2 दिसंबर को जारी कर दी जाएगी। ONLINE आपत्ति प्राप्त करने के लिए आखिरी तारीख 6 दिसंबर रखी गई है। उसी क्रम में नीचे 24 दिसंबर को आप सभी के संशोधित उत्तरमाला जारी होगी और परीक्षा फल जो होगा वो 28 दिसंबर 2021 को जारी कर दिया जाएगा। तो आज से आप सभी आवेदन कर सकते हैं यूपीटीईटी 2021 को लेकर। ज़्यादा जानकारी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है जितने भी अभ्यर्थी यूपीटीईटी में बैठने वाले हैं इस बार सफल अवश्य होंगे और उसके बाद में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती में भी आपको बैठने का मौका मिलेगा। एक बात तो तय है कि नई शिक्षक भर्ती भी आएगी, भले ही थोड़ा सा आपको इंतजार करना पड़ा हो, या फिर दिसंबर में या फिर अगर बात की जाए जनवरी में आपको विज्ञापन अवश्य देखने के लिए मिलेगा चुनाव आचार संहिता से पहले। इस बात को आप सभी नोट करके रखें। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट को लेकर जो कि संबंधित है TGT PGT के बारे में। चयन बोर्ड की ओर से कोई ना कोई खुशखबरी कोई ना कोई जारी कर ही दी जाती है, मतलब कि कोई ना कोई आदेश जारी कर ही दिया जाता है। कुछ ऐसा ही यहाँ पे एक बार फिर से देखने के लिए मिला है। लेकिन समस्या ये है कि चयन बोर्ड अब रात को 12 बजे के बाद आदेश क्यों जारी कर रहा है, इसके पीछे क्या लॉजिक है ये तो नहीं पता, लेकिन आदेश 12 बजे के बाद ही जारी किए जा रहे हैं। देर रात को एक बार फिर से TGT PGT को लेकर चयन बोर्ड की ओर से एक नया आदेश जारी किया गया है। तो यहाँ पे दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। देर रात को अगर बात की जाए टीजीटी स्नातक को लेकर सामाजिक विज्ञान साथी कला 2016 की संस्था आवंटन तो जारी कर दिया गया, लेकिन खामियां कई देखने के लिए मिली हैं। चयनित शिक्षक सुनील कुमार पंडित का कहना है कि उनको आरजी इंटर कॉलेज और साथ ही अगर बात करें जो मेरठ के अंदर आवंटित किया गया है, वहाँ के प्रधानाचार्य डॉक्टर रजनी रानी और, और भी तमाम चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिल रही हैं। फिलहाल अगर बात की जाए टीजीटी 2016 को लेकर चयन बोर्ड की ओर से लगातार जो कार्य हैं वो किए जा रहे हैं। उसी क्रम में अगर बात की जाए TGT PGT 2021 के परिणाम को लेकर बहुत सारे छात्र इंतजार कर रहे हैं। जानकारी तो ये भी देखने के लिए मिली है कि पीजीटी का जो परिणाम होगा वो इसी सप्ताह जारी कर दिया जाएगा। बाकी जो बचा हुआ टीजीटी का परिणाम है उसको लेकर भी चयन बोर्ड की ओर से बहुत सारे कार्य किए जा रहे हैं। ऐसे में जानकारी ये भी देखने के लिए मिल रही है कि जो टीजीटी का परिणाम है वो आपको 12 अक्टूबर से पहले जारी कर दिया जाएगा। लगभग सभी विषयों की उत्तरमालाओं को लेकर आपत्तियां मिल चुकी हैं। जल्द इसको लेकर एक बार फिर से मुलाकात की जाएगी चयन बोर्ड के साथ में, क्योंकि चयन बोर्ड ने जो जानकारी दी है उसके मुताबिक यहाँ पे आप सभी का जो परिणाम है इसी हफ्ता पीजीटी का जारी हो जाएगा, उसके बाद में टीजीटी का देखने के लिए मिलेगा। इन दोनों के परिणाम जारी होते ही नई शिक्षक भर्ती का भी रास्ता साफ होगा। उसी क्रम में अगर बात की जाए UPSSSC GIC प्रवक्ता को लेकर, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से देर रात को आप सभी को पता है कि उत्तर कुंजी जारी कर दी गई थी, जिसकी जानकारी मैंने आप सभी को देर रात को आकर दी भी थी। राजकीय इंटर कॉलेज प्रवक्ता की अगर बात की जाए, चौदह सौ तिहत्तर पदों के लिए भर्ती लिखित परीक्षा के सामान्य अध्ययन और साथ ही पांच विषयों की उत्तर कुंजी जारी कर दी गई, जिसको आप सभी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। आयोग के परीक्षा नियंत्रक अरविंद मिश्र ने अभ्यर्थियों की आपत्तियों के साक्ष्यों को लेकर तेरह अक्टूबर तक का जो समय वो दिया, उसके बाद में आप सभी के पास समय नहीं होगा। ऐसे में अगर बात की जाए परिणाम को लेकर तो जानकारी ये भी देखने के लिए मिली है कि तेरह अक्टूबर के बाद जैसे ही यहाँ पे आपत्तियाँ मिलती हैं, एक से डेढ़ हफ्ते के अंदर यहाँ पे सारी आपत्तियों विचार किया जाएगा और उसके बाद में इसी महीने के अंत तक GIC प्रवक्ता का परिणाम जारी होने की प्रबल संभावना है। उससे पहले भी आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। जल्दी इसके बारे में CUT OFF का वीडियो आप सभी के सामने लाया जाएगा। तो आपका कितना स्कोर है कमेंट करके अवश्य बताएं। आयोग की आंसर की के मुताबिक कितने नंबर बढ़े और कितने कम हुए, इसके बारे में भी जानकारी देना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लें। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.